सिर्मोर्च और आये से विश्विद्याला जाने वाले मार्ग में इसने हाँ पेट्रॉल के पंप के सामने एक गोंती में लगी आ वहाँ पर सब्जी की दुकान और डेरी संचाली थी समय रहते आग पर इस्थानी लोगों ने पाया काबू कोई बड़ी जन्हान नहीं गुई रीवा के विश्विद्याला जाने वाले मार्ग में इसने हाँ पेट्रॉल पंप के ठीक सामने सब्जी और डेरी की दुकान संचाली थी यहीं पर एक सिलेंडर में लगी आग जिसे इस्थानी जनों ने आग पर काबू पाया इस दौरान दुकान में रखा हजारों का सामन जल कर हुआ खाग अच्छी बात यह रही वैसताम मार्ग पर इत्वार की वज़ा से और सिर्मा और चुराहे में फ्लाइ होवर बनने की वज़ा से भीड काफी कम थी हलाकि इस मार्ग में भीड काफी होती है दोपहर होने की वज़े से भीड कुछ कम थी समय रहते आग पर काबू पा लिया गया जिस जगह पर आग लगी उसके ठीक सामने एक बड़ा पेट्रॉल पंप संचाली थै रीवा के विसुद्याला मार्ग में इसने हाप पेट्रॉल पंप के सामने उस समय अफरा तफ्री का माहौल निर्मित हो गया जब दोपहर को एक सबजे और डेरी की दुकान में वहाँ पर रखे एक सिलिंडर की वज़े से आग भड़क गई जब तक कोई कुछ समझ पाता आग पूरी तरीके से दुकान में फैल चुकी थी ततकाल ही विद्दुत मंडल को फोन किया गया विद्दुत मंडल की गाड़ी ने आकर लाइट काटी इस्थाने जनों ने आसपास से पानी का इंतजाम करके आग पर काबू पाया इस दौरान दुकान में जो भी समान रखा था वा पूरी तरीके से जल कर खाक हो गया रीवा में अभी कुछ दिन पूर ही पावर हाउस के पास खात के गुदाम में भी शाड़ाग लगी थी जिसे समय रहते काबू पालिया गया था दोनों ही मामलों में अच्छी बात या रही किसी भी तरीके की कोई जनान नहीं हुए रीवा के इस नहा पेट्रॉल पंप के सामने जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर भी साब तौर से देख पा रहे होंगे जिस तरीके से आग की लप्टे निकल रही है ठीक वही पर एक सिलिंडर पड़ा हुआ है इस्थाने लोगों ने हिम्मत दिखाते हुए ततकाल ही आग पर काबू पाने का प्रयाद सुरू किया और देखते ही देखते आग पर काबू पा लिया आज जिस जगह पर लगी सड़क के उस पार पेट्रॉल पम है वहीं पीछे की और एक बड़ी कालोनी है जिसमें हजारों की तादाद में लोग निवास करते हैं कल पना करिए अगर सिलिंडर में भी स्पोर्ट होता इतवार का दिन न होता तो बड़ी जनहानी भी हो सकती थी सड़क में काफी भीड होती वीवासहर का काफी व्यस्ततम मार्ग है जादा तर मामलों में पिछले समय में देखा गया है आग लगने की वज़ा गर्मी होती है गर्मी में आग लगने के मामले जादा नजर आते है जब खेतों में कटाई होती है गर्मी की वज़ा से बिजली या अन्य किसी वज़ा से आग लगती है उस दोरान हावा भी तेज चलती है आग पर काबू पाना काफी मुश्किल होता है दोनों ही घटनाओं में शहर में आग लगी खात के गुदाम में फायर विग्रिन ने आग पर काबू पाया वहीं इस मामले में इस्थानी जनों की हिम्मत ने काम किया और उन्होंने सोजबूज से पानी का इंतजाम करके आग पर समय रहते काबू पा लिया किसी भी तरीके की कोई भी बड़ी अप्री दुरगटना घटने के पहले मैं उनिवर्स्टी रोड पर जा रहा था इसने हाँ पेट्रॉल पंप के सामने गोंती में आग लग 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 देखा तो मैंने गाड़ी रोकी और वहां के इस्थानी लोगों ने उसको बुझाया है कोई उसमें जन्हानी नहीं हुई है क्या आपको लगता है सामने पेट्रॉल पंप पीछे मिंडारी कॉंप्लेक्स जिसमें काफी लोग रहते हैं आज चुट्टी का दिन दुपायर का समय अगर ये सिमौर चुराय की रोड चालू होती तो हाथसा बड़ा हो सकता था बिल्कुल हो सकता था बिल्कुल और आज चुट्टी का दिन था अगर कॉलेज वाला रोड होता अगर सुमार का दिन होता तो कोई बड़ी घटना हो सकती है